तो हेलो एवरिवान यह है जिंदल पॉली इन्वेस्टमेंट के क्वार्टर टू के रिजल्ट आगे हम यहाँ पर देखेंगे इस शेयर के रिजल्ट यहाँ पर कैसे रहे हैं शुरुआथ करेंगे यहाँ पर इस शेयर के टोटल इंकम से yearly basis में जो income है वो 103 लाग थी जो quarterly basis में 746 लाग यहाँ पर हो गया है Quarterly basis में यहाँ पर जो share के income है वो यहाँ पर increase हुई है अब बात करते हैं इस share के यहाँ पर total expense की total expense 60.75 लाग थी जो quarterly basis में 45.35 लाग यहाँ पर हो गई है Income यहाँ पर increase हुई है लेकिन यहाँ पर जो share के expense है वो decrease हुए है Total comprehensive income की अगर हम बात करें Total comprehensive 385 लाग था अब जो है 631 लाग यहाँ पर हो गया है आगे हम इस share के जो है earning per share को भी देख लेते हैं यहाँ पर तो earning per share जो है yearly basis में वो around 1.19 पैसे था अब जो है 6.1 पैसे के करीब यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share के result है वैसे तो यहाँ पर काफी जादा बढ़िया देखने को मिले है अब बात करते हैं share के price level की तो इस मन तक का share का maximum target 700 रुपे के अब देखने को मिल जाएगा share के result भी यहाँ पर बढ़िया रहे है तो long term के perspective से hold करना चाहे तो आप इस share को यहाँ पर जो है long term के perspective से भी hold कर सकते हैं